प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के केंद्र शासित प्रदेश lakshadweep की यात्रा के बाद खूबसूरत आइलैंड दुनिया भर में चर्चे का विषय बना हुआ है। इस आइलैंड की खूबसूरती और प्रधानमंत्री मोदी द्वारा इसके tourism के प्रमोशन से भड़के मालदीव के मंत्री ने कटाक्ष कर डाला, लेकिन ट्रोल होने के बाद उन्होंने अपना ट्वीट डिलीट कर दिया। आज हम इसके इतिहास के बारे में जानेंगे कि क्या है lakshadweep का इतिहास। lakshadweep मुस्लिम बहुल राज्य है। इनकी आबादी छियानवे परसेंट है, लेकिन यह द्वीप पहले से इस्लाम बहुल नहीं था। यहाँ पर बौद्ध और हिंदू धर्म का प्रचलन था, लेकिन 631 ईसा पूर्व में उबैदुल्लाह द्वारा इस्लाम पहुँचाया गया। द्वीप पर पहली बार इंसानों को अंतिम चेरा राजा चेरामन पेरुमल द्वारा बसाया गया था। इस द्वीप के सबसे पुराने द्वीप अमीनी, कल्पेनी, बांगराम, अंदरोत, कवरती और अगाती आइलैंड्स है। lakshadweep का प्रवेश द्वार अगाती एक आकर्षक द्वीप है जो अपनी प्राकृतिक सुंदरता और मित्रतापूर्ण स्थानीय लोगों के लिए जाना जाता है। यहाँ के आइलैंड्स के सफ़ेद रेतीले समुद्र तटों पर टहल सकते हैं, नीले पानी में तैर सकते हैं, नाव की सवारी करके डॉल्फिन और समुद्री कछुओं को देख सकते हैं। ग्यारहवीं शताब्दी के दौरान द्वीप समूह पर अंतिम चोल राजाओं और उसके बाद कैनानोर के राजाओं का शासन था। lakshadweep के बारे में एरिथ्रियन सागर के पेरिप्लस क्षेत्र का एक लेख है। इसके लेखक के बारे में जानकारी नहीं है, लेकिन इसमें लिखे गए लेख और ईसा पूर्व छठी शताब्दी की बौद्ध जातक कथाओं में इस द्वीप के बारे में उल्लेख किया गया है। इस्लाम के आने के बारे में एक प्रचलित कहानी है कि राजा चेरामन पेरुमल 825 ईस्वी में इस्लाम अपना लिया था, क्योंकि अरब से संपर्क और व्यापार होने की वजह से कहीं ना कहीं इस्लाम का प्रभाव उन पर और इस द्वीप के लोगों पर था। पुर्तगालियों के बाद अरक्कल के मुसलमान टीपू सुल्तान के साथ साथ अंग्रेज़ों का शासन रहा। अंग्रेज़ों से आज़ादी मिलने के बाद साल उन्नीस सौ छप्पन में भाषा के आधार पर इसे भारत की मद्रास प्रेसिडेंसी में मिला लिया गया। बाद में उसे केरल में शामिल किया गया। यहाँ पर बंगाराम आइलैंड को छोड़कर सभी द्वीपों पर शराब बैन है। lakshadweep में भारत के राष्ट्रपति के द्वारा नियुक्त प्रशासक का शासन है। केंद्र शासित प्रदेश में एक स्थानीय सरकार है जिसे lakshadweep प्रशासन के नाम से जाना जाता है। 2021 की भारतीय जनगणना के अनुसार इस केंद्र शासित प्रदेश की कुल जनसंख्या सत्तर हज़ार तीन सौ पैंसठ है। अधिकांश आबादी स्थानीय मुस्लिमों की है। उनमें से ज़्यादातर सुन्नी और साफी समुदाय के हैं। lakshadweep की अधिकांश आबादी मलयालम बोलती है। यहाँ के लोगों का मुख्य व्यवसाय मछली पकड़ना और नारियल की खेती करना है। यह द्वीप समूह भारत का सबसे छोटा केंद्र शासित प्रदेश है। यह द्वीप समूह केरल उच्च न्यायालय के अधिकार क्षेत्र के अंतर्गत आता है।